नमस्कार। बच्चे आपसे झूठ बहुत बोलते हैं, छोटी छोटी बात पर झूठ बोलते हैं। अब बच्चों का झूठ बोलना कैसे रोके? वैसे तो हर इंसान के जीवन में छोटे मोटे झूठ, हल्के फुल्के झूठ चलते रहते हैं। हर इंसान दिन भर में छोटे मोटे छोटे मोटे झूठ बोलते रहते हैं। लेकिन जब आपकी आदत बड़े बड़े झूठ बोलने की पड़ जाए ना, तो वो आपके लिए खतरनाक हो, हो, हो सकती है। और आपके बच्चे तो हर छोटी छोटी बात पे आज के कल के बच्चे झूठ बोलते हैं। और जब उन बच्चों को अभी से नहीं सिखाया जाएगा तो जब बड़े हो जाएंगे तो वो बड़े बड़े झूठ बोलेंगे और बड़े बड़े झूठ उनकी लाइफ के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं। अब बच्चों को झूठ बोलने की आदत कैसे छुड़वाएं, कैसे क्या करें कि बच्चे झूठ न बोले? हमें सच, हर माँ बाप चाहता है, डेफिनेटली हर माँ बाप चाहता है कि उसका बच्चा सच बोले। जब मैं कहूं तो उसका बच्चा सच बोले, नहीं तूने ये किया, हाँ किया या नहीं किया, सच बोले। लेकिन होता क्या है, बच्चे तो बच्चे होते हैं, झूठ तो बोलते ही बोलते हैं अपने माँ बाप से। अब रही बात कि बच्चे माँ बाप से झूठ क्यों बोलते हैं, सबसे पहले तो पता है आपको झूठ बोलने का उन डर एक कारण होता है, डर। जैसे कि उनका हाथ से कुछ भी गिर गया, रसोई में गिर गया या घर में घुस गया, मम्मी पापा की अनुपस्थिति में कुछ भी गिर गया और कुछ भी टूट गया, अब उनके मन में डर बैठ जाएगा, अरे यार पापा मम्मी आएंगे, डांटेंगे, मारेंगे और क्या करेंगे, बस वो डर। तो जब आप आओगे और जब आप कोई टूटी हुई चीज़ देखोगे और आप गुस्से में हो जाओगे और आप लकड़ी लाओगे और अपने बच्चे से पूछोगे ये किसने तोड़ा, बता ये किसने तोड़ा, आपका बच्चा क्या करेगा? डेफिनेटली वो झूठ बोलेगा, नहीं मैंने नहीं तोड़ा। भले ही उसने तोड़ा है लेकिन वो नहीं बोलेगा। क्यों? फियर, डर। उसे डर रहता है कि मैं सच बोलूंगा तो मेरे मम्मी पापा मुझे डांटेंगे। आखिर ऐसा क्यों? और कुछ बच्चे क्या होते हैं, वो झूठ क्यों बोलते हैं पता है आपको? मम्मी पापा को खुश करने के लिए। छोटे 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 झूठ मम्मी पापा बोलते हैं, अरे यार पापा आज मैंने स्कूल में ऐसा किया, पापा आज मैं गेम में कर रहा था तो मैंने ऐसे किया, मम्मा ऐसे किया, और वो मैंने उस लड़के के सामने इतना अच्छा परफॉर्मेंस किया, ऐसे किया, तो माँ बाप खुश होते हैं। अधिकतर बच्चों की भी आदत होती है, वो छोटे छोटे झूठ बोलते हैं और उनके मम्मी पापा खुश होते हैं, उनको शाबाशी देते हैं। तो ये झूठ बोलते वो एक रीज़न ये भी होता है कि अपने मम्मी पापा को खुश करने के लिए झूठ बोलते हैं। तो आखिर अपने बच्चे को सच बोलना कैसे सिखाएं? सबसे बड़ी आज के टाइम में प्रॉब्लम हो रही है नई जनरेशन की कि अपने बच्चे को सच बोलना कैसे सिखाएं। तो सबसे पहले तो यह करें कि बच्चे से अगर कुछ गलती हो जाए तो उसमें डर पैदा ना करें। हाँ, बच्चे को समझाए और हल्की फुल्की सजा दे, छोटी मोटी। भविष्य में भी उससे कुछ गलत कार्य हो जाए बच्चे को तो बच्चे के मन में रहेगा यार कोई बात नहीं, पापा मुझे मारेंगे नहीं। अगर ये बात अगर बच्चे के मन में रहेगी तो बच्चा हमेशा सच बोलेगा। वरना तो बच्चे ने कोई तोड़ दिया या बच्चे ने कोई गलत कार्य कर दिया, आपने लकड़ी निकाली और बच्चे को दे धमाधम दे धमाधम कर दिया, तो what is this?
What will happen in future, future में क्या होगा? आपके बच्चे से कुछ भी गलत होगा, आपका बच्चा आपसे सच बोलेगा? नो, नेवर, वो कभी आपसे सच नहीं बोलेगा। क्यों? क्योंकि उसे पता है कि मैं सच बोलूंगा तो मेरे मम्मी पापा मुझे मारेंगे, इतना मारेंगे कि बस हद से ज्यादा, वो कभी सच नहीं बोलेगा। तो बच्चे से कुछ भी गलती हो या कुछ भी हो जाए तो हल्की फुल्की सजा दे उसको। ऐसा डर न बिठाए कि वो थर थर कांपने लगे और वो आपसे झूठ बोले, ऐसा डर मत बिठाना। बच्चे को खुद का उदाहरण पेश करें। बच्चे किससे सीखते हैं पता है आपको? आपसे सीखते हैं, पेरेंट्स से सीखते हैं, मम्मी पापा से सीखते हैं। आप फैमिली में बैठे हो, सभी जने बैठे हैं, मम्मी बैठे हैं, पापा बैठे हैं, और बच्चे भी बैठे हैं, और आप दूसरों से झूठ बोल रहे हो और आपको पता है कि आप झूठ बोल रहे हो, आपके बच्चे आपकी बात सुन रहे हैं, तो मन मन उनको लगेगा यार क्या यार ये बात तो हुई नहीं थी पापा की, पापा इनको ऐसे कैसे करें। तो सबसे पहले तो खुद का उदाहरण पेश करें, खुद झूठ ना बोले। अगर आप झूठ नहीं बोलोगे तो बच्चे क्या करेंगे? बच्चे तो आपसे ही सीखेंगे ना। आप झूठ नहीं बोलोगे तो बच्चे भी झूठ नहीं बोलेंगे। तो जितना हो सके कम से कम बच्चों के सामने तो झूठ मत बोलना। बच्चों के सामने झूठ बोलोगे तो बच्चे आपको झूठ पकड़ेंगे और फिर बच्चे कभी कभी आपको सामने कहते हैं पापा आप तो झूठ बोल रहे हो, वहां तो ऐसा किया ही नहीं और आप कह रहे हो मैंने ऐसा किया, फट आपका झूठ पकड़ जाएगा। तो जितना हो सके पॉसिबल टू पॉसिबल बच्चों के सामने कभी झूठ ना बोले। बच्चों को झूठ बोलने के नुकसान बताएं। ठीक है, बच्चा झूठ बोला है या बच्चे ने कुछ भी गलत कार्य कर दिया तो आप उस बच्चे में डर न बैठाएं। आप क्या करें, बच्चे को उस झूठ के रीज़न बताएं, झूठ के कारण बताएं और उसे कहे कि तेरे से अगर तू ये बात झूठ बोलेगा तो भविष्य में तेरे को क्या नुकसान हो सकता है। झूठ बोलने के उसको नुकसान बताए छोटे बच्चे को। धीरे धीरे जैसे जैसे बड़ा होगा और आप उसको झूठ बोलने के नुकसान बताते जाओगे ना तो उसके दिमाग में ये बातें घर कर जाएगी। और जब ये बातें उसके दिमाग में घर कर जाएगी तो उसे लगेगा नहीं यार झूठ नहीं बोलना चाहिए, झूठ बोलने से ये नुकसान हो सकता है, झूठ बोलने से मुझे ये हानि हो सकती है। तो आप अगर ये आदतें अपनाएंगे ना तो आपका बच्चा धीरे धीरे झूठ बोलना छोड़ देगा और आपसे और दूसरों से हमेशा सच बोलना सीख जाएगा।